क्या दो मेहने में ये पॉसिबल है अब आप मुझसे पूछोगे कि सर ये तो बताओ कि क्या पॉसिबल है तो मैं आप से आज एक सवाल करता हूँ क्या दो महने में get your first job अपनी पहली job पाना क्या possible है ये सवाल है मेरा हर उस graduate civil engineer से जो या तो अपने college के last year में या फिर just pass out हो चुका है क्या आपको ये लगता है कि दो महने के अंदर आप अपनी पहली job पा सकते है यदि हाँ तो नीचे yes comment करें यदि ना तो नीचे no comment ज़रूर करें लेकिन मेरा जवाब है हाँ ये बिल्कुल possible है क्योंकि ये सभी civil engineers इतने ही नहीं से भी धेर सारे civil engineers ने ये possible करके दिखाया है कि हाँ यार ये दो महने में हाँ अपनी पहली job लगा सकते हैं लेकिन वो लगेगी कैसे एक आसान सा तरीका एक मूल मंत्र pen copy लेके बैठ जाओ और ये मंत्र लेके चले जाओ सबसे important है job post के requirement को ही समझना है बस ये दो महने में उन हर एक job post की requirement को समझना है कौन-कौन job post चाहे site engineer, चाहे senior engineer, चाहे quantity survey और भी आगे बहुसर job post है इन job post की requirement को समझ लो कि construction company में क्या-क्या काम होता है बात करें construction process, drawing reading काम करवने की checklist, estimate बना mode of measurement, BOQ बना बार बेटनी schedule, quantity survey, rate analysis करना billing करना, contract बनाना, tender बनाना, DPR बनाना ये सारे skills है और हर एक job post की requirement यही सबसे important matter करता है यदि आपको construction industry में job पाना है इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा केवल और केवल, साथ स्टेप है और साथ दिन साथ स्टेप और साथ दिन यदि आपने महनत कर ली तो बड़े आसान तरीके से आप अपनी पहली job पा सकते है, वो भी 20,000 या उससे ज़ादा की ये मैं आपको challenge कर सकता हूँ लेकिन ये साथ स्टेप आपको follow करने पड़ेंगे अब आपके मन में एक सवाल आएगा सर, यदि हम बात करें construction को समझने की तो क्या 2 महने में ही possible है कि हम इतने बड़े construction को समझ पाएं यदि हम site ही चले जाएं कुछ भी construction process को सीखने के लिए तो कहीं पर foundation अवेलेबल नहीं है कहीं पर foundation है तो super structure जब तक होगा नहीं पता वहाँ आप training कर भी पाएंगे या नहीं कर पाएंगे कहीं slab बंद गया तो उसका लोहा देखने को नहीं मिला तो इसे बहुत सारे challenges होते हैं तो क्या सारी दो मेहने में possible हैं सब सीख पाना और यदी मैं कहूं आप से बिलकुल possible है और यह possible करके दिखाए है सिविल गुरुजी की टीम नेक new learning technology के द्वारा मैं अभी आपको दिखाता हूँ ये देखो पूरा 3D construction model है ये site है, site cleaning हो गया center line layout अब हम भुर्जी marking करने वाले इसके बाद center line layout के बाद आप हमारा excavation हो गया excavation होने एक बाद पूरे construction process आप देखो column की placement के लिए marking चल रही है excavation हो गया, sand filling, PCC उसके बाद cover लग गया, हमारा footing का mesh लग गया ठीक है, column का जाली लग गया हर एक चीज, पूरा का पूरा घर अभी आपको 3D में बनते हुए दिखेगा pedestal column हो गया, back filling हो गया अब उसके बाद यहाँ पर one line brick work आएगा, ठीक है, one line brick work आगया इसके बाद ground beam या प्लिंट beam आगी फिर brick work, आप देखो यह पूरा का पूरा construction process सिर्फ एक मिनिट के वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ और यही सारी चीज, सिविल गुरुजी आपने इंजीनर के साथ यह knowledge शियर करता है कि कैसे पूरा का पूरा घर हम आपको इसी एक छोटे से वीडियो में आप विजुलाइज कर पा रहे हो तो सोचो 60 दिन में कि आप यह नहीं सीख पाओगे कि building construction process बनता कैसे building कैसे बनती है, उसमें कैसे estimation बनाया जाता है कैसे BOQ बनाया जाता है कैसे BBS बनाया जाता है, कैसे billing की जाती है यह सारी चीज़े हम बड़े आसान तरीके से सीख सकते हैं पूरे 3D model के help से या foundation भी मिलेगा, sub structure भी मिलेगा, super structure भी मिलेगा, finishing work भी मिलेगा, fitting work भी मिलेगा, हर एक चीज, हर एक process हम इन 3D models के help से सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, और 60 दिन में आप अपनी पहली job guaranteed पा सकते हैं, यह लिख के लिए लेजिए, लेकिन उसके लिए साथ step, जो कि मैंने आपको बता है, वो सीखने जरूरी है, तो best process to learn these skills, यदि आपको एक process में सीखने हैं, तो सबसे step 1, आपको सीखने ले आउट बद, क्योंकि यही सबसे पहला काम होता है, यदि आपको आपकी पहली जोग पानी है, तो यह टाउंचिप ले आउट और सेंटर लाइन ले आउट, यह दो ले आउट सीखने के बाद, आपका पहला काम खताम हो जाता है step 1 complete, जिसमें आपको केवल और केवल दो दिन लगते है, साथ दिन में दो दिन लगते टाउंचिप और सेंटर लाइन ले आउट सीखने, step 2, इसमें लगते आपके 14 दिन, इसमें आपको वही 3D मोडल के हल्प से पूरा एस्टीमेशन बनाना है, क्या करना भी है, सेंटरल गवर्मेंट DSR को फॉलो करना भी है, सेंटरल के हिसाब से काम, एस्टीमेट बनाना सीखेंगे डीटेल पे, कोई स्टेट वाली बात नहीं, सीधा सेंटरल के हिसाब से काम करेंगे, foundation पार्ट के एस्टीमेट, सब स्रक्चर, सूपर स्रक्चर, फिनिशिंग और फ्लोरिंग वर्क, इसी वाज़े, सिविल गुर जी आपको बनाता है, बिल्ड कॉस सॉफ्वेयर के हेल्प से स्मार्ट, यह जैसे आप इंटरफेस देख पारे हो, बिल्ड कॉस सॉफ्वेयर का इंटरफेस, यहाँ इस इंटरफेस में, आप पूरे बिल्डिंग का, estimation, quantity survey और BBS, presentations daily, ताकि आपको जो भी आपने पढ़ा, उसको remember कर सको, recall कर सको, तो हमारा पहला process होगे layout, दूसरा process होगे estimation, आगे बढ़ते और भी अधर step, step 3 हमारा AutoCAD, AutoCAD नहीं सीखा, तो यह side पर यह दिदी drawings आई, और उसमें कुछ changes करने पढ़ गए, drawings की understanding करनी, तो AutoCAD सीखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन AutoCAD में AutoCAD चलाना नहीं सीखना, उसमें काम क्या है वो सीखना है, तो same fundamental, तो AutoCAD सीखना पढ़ेगा उसके लिए पहले तो, working plan कैसे बनाते हैं, वो सीखना है, उसके बाद layers में कैसे काम करते हैं, सोदेट आप drawing पढ़ भी सको, और यदि आपको changes करने तो वो भी कर सको, how to draw elevation section, सबसे बड़ी, सबसे ज्यादा problem आपको इफेस होते होगी, यार plan समझ नहीं आ रहा, उसका elevation समझ नहीं आ रहा, यार section समझ नहीं आ रहा, कैसे इसको match करके पढ़ू, कैसे इसको match करके समझू, और उसके बाद बात करें, तो भी यह government by laws और submission drawing की, government कैसे कौन कौन से laws है, जिसके हिसाब से drawing बनाना पड़ता है, और submission drawing पर प्रियार करना जो पास होने जाती है, government में, यानि कि नागर निगा में, municipal corporation से, यह सारी चीज़े बनाना सीखना, step 3, इसमें लगने वाले 8 दिन, 60 दिन में पहली job पाना guaranteed है आपके लिए, लेकिन यह 7 step ज्यान रख लीजिए, और कोई भी doubt है, तो बोल लाइन नमबर और नमबर यहां भी flash हो रहा है, 911-001234, और call लगा के मेरी टीम से बात कर लो, कोई भी problem है, शेयर करो, और solution जरूर ले करके जाओ, बात करते step 4 की that is next, जो की 6 दिन लगने वाले quantity survey में, हर एक तखा के materials का market survey के हिसाब से quantity survey करना, और उसके बाद rate analysis करना, हर एक project के हिसाब से, आगे बात करते step 5, हर एक structural member का जहाँ लोहा लगता है, उसका detail पर bar bending schedule निकालना, drawing पढ़ना, समझना, ये सारी चीजों के लिए step 5 next, 11 दिन आपको लगने वाले हैं, और यदि आप ये 11 दिन में ये सारी चीज़ें कर लेते हैं, तो आप अपनी पहली जॉब 20,000 ये उससे जादा की जरूर लगा सकता हैं, आगे बात करते next step, 6th step, that is highway and surveying by auto level, again important part, township भी कर रो, तो भी road बनाना पड़ेगा, उसके साथ highway भी सीख लो थोड़ा सा, और क्या दिक्कत हैं उसमें, बारा दिन इसमें लगने वाले साथ दिन में, तो इसमें सबसे पहले आपको land की leveling, profile leveling और contour mapping, ये तीन सबसे basic चीज़े होती है, सरवे को समझने के लिए या फिर highway के लिए भी बात करें, तीन चीज़े सीखना, उसके बाद road, typical cross section, and plan and profile drawing को समझना, उसको पढ़ना, उसके साथ flexible payment का construction process, क्योंकि construction process यदि आपने सीख लिया, जैसे कि मैंने building का दिखाया था, सेम उसी तरह से flexible और rigid payment दोनों का construction process, और उसके साथ-साथ उनका estimate बनाना भी आपको सीखना पड़ेगा, यदि आपको पहली job 20,000 या उससे ज़ादा की लगानी है, बात करते हैं हमरे 7th और final step की जो की है billing work, सबसे important और सबसे heavy work, यदि आपको industry में अच्छी salary, अच्छी growth चाहिए तो billing is the one जो आपको आगे ले करके जा सकता है, तो item wise contract, bill के साथ-साथ, और भी important formats, DPRK, reconciliation, price escalation, जैसी और भी important चीज़ों के साथ आपको go through करवाए जाएगा, लेकिन आपको क्या करना है, 7 दिन billing work में पूरा focus रखना है, यदि आप ये focus रखते हैं, इसके बाद चालू होता है, सबसे important part 7-7 दिन का, जो की है इन सारे skills को समझना, आपके साथ करी जाएंगे, कि भी ये practice तो कर लो, cricket खेलने से पहले, match से पहले next practice करते हैं, तो वैसी interview की practice कर लो, उसके बाद trips and tricks of company calling, company में फोन लागा कि क्या बात करना है, कैसे बात करना है, जितनी जरुवत आपको feel होती होगी, जोब की, उतनी ही जरुवत एक company को feel होती है, एक अच्छा, skilled और well-managed engineer hire करने की, तो जितनी जरुवत आपकी ही जोब की, उतनी जरुवत company की भी है, आपको hire करने की, तो दोनों बराबर है, तो ये सारे confidence generate करना खुद के अंदर, और खुद का interview finalize करके interview select होना, आपकी मर्द ये सारे skills note down कर लो, अब matter आता है, सीखें कैसे, यदि ये skills सीखने लायक है, तो भाई है सबसे पहले यूट्यूब उनिवर्सिटी है, वही से सीख लो focus में, साइट पर जाओ senior engineer को बोलो, कोई गर के पिता जी के पहजान का है, जो civil के field में है, उनके पास जाके सीख लो, अपने senior के पास जाके सीख लो, और यदि अंत में, कोहीं भी आपको option ना मिले, ये साइट सीखने का, तो एक option आपको पस हमेशा अविलेबल रहेगा, वो है civil guru जी के training modules, को software के साथ, AutoCat के software के साथ, और उसी के साथ साइट विजिट के साथ, हमारे branches अविलेबल हैं, एहमदाबाद, भिलाई, भुवनेश्वर, दैरादुन, द्वारेका, कोलकता, मतुरा, प्रियागराज, राची, और अंगाबाद, भोपाल, बिहार, दिल्या, NCR, जैपूर, लखनाओ, मोहाली, पूने, इंदौर, और अभी सिविल गुरुजी का न्यू नाइंटींथ ब्रांच ओपन हुआ है, यहाँ पर जा करके, आप दो महने के आने की, साथ दिन की training करके, अपने करियर में पहली जॉब पासकते है, वो 20,000 यह उससे ज़्यादा की, और सिविल गुरुजी का यह मानना, यदि आपने यह 60 दिन दे दिये, तो यह आपके करियर भर आपको इतना return निकाल के देंगे, जिसके सामने अभी का investment बहुत छोटा है इंदिनिया, तो यदि आपको यह साथों स्किल्स, साथ दिन के अंदर पूरे practical way में सीखनी है, तो सिविल गुरुजी है आपके साथ इंडिया के 19 साल अलग लोकेशन्स पर, जॉइन करने के लिए क्या करना है, फोन उखाना है, कॉल लगाना है, 911-001234, यह ब्रॉशर्स भी मैंने नीचे description में दे दिये, डाउनलोड करने के लिए, तो नीचे लिंक पर जाईएगा, क्लिक करके डाउनलोड कर लीजेगा, और यह आप जानना चाहते है कि इसका schedule क्या है, module क्या है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ, इस training का नाम है CTC Corporate Training Course, जिसमें आपको 65% फीज तभी पे करना है, जब आपकी जॉब 20,000 या उससे जादा की लग जाएगी, so engineers आपके लिए best मौका है, training जॉइन करके अपने करियर को आगे बढ़ाने का, और उन उचाहिये तक पहुँचने का, जिसके आप रियल में हगदार है, तो बस करना एक ही है, फोन उठाना है, कॉल लगाना है, 911-00-12345, training duration आपका दो मेने का होगा, यानि कि 60 days का training duration होगा, हर मेने की पहली तारिक को सिविल गुरुजी के एक नया बैच चालू होता है, जहां पर आप अपना रिजिशन करवा सकते हैं, लेकिन ध्यान एक ही चीज़ देनी है, सिविल गुरुजी मानता है, quality education में, quality training में, quality learning में, इसी वज़ेश हम एक ब्रांच में, सिर्फ 20 इंजिनियर्सी एन्रोल करते हैं, एक टाइम पर, तो यदि आपको आपके preferred location पे join करना है, और उनी 20 candidates में से join करना है, तो आपको अभी phone लगाना पड़ेगा, अपनी seat book करनी पड़ेगी, और training स्टार्ट करनी पड़ेगी, बात करें certification की, तो आपको autodesk authorized certification प्रोवाइड किया जाता है, उसी के साथ साथ आपको दो मेने के experience letter, और corporate training course completion का certificate, जो की all industry में मानने है, सेविल गुरु जी के द्वारा, ये सारी चीज़े आपको provide की जाती है, पूरे training module के साथ, इंजीरे सीखना तो पड़ेगा यार, चाहे आज चाहे कल, हम AutoCAD सीखने के नाम पर industry में बहुत पैसा देते, पैकेज के नाम पर बहुत पैसा देते हैं, लेकिन at the end of the day, company की demand वो होती है कि भी है, जो मेरा काम है, वो तुझे आता है, तो बात करते हैं, नहीं तो फिर आगे बढ़ते हैं, और ये सारी skills सीखे कैसे, इतने advanced learning 3D modules, इतने advanced my build course जैसे automatic softwares, इतने सारी practical learnings, और इतने सारे trainers का support, civil guruji, India का one of the best, या फिर मैं कहूँ, world का one of the best, civil engineers के लिए training institute बनने जा रहा है, तो आपके पास भी मौका है, हमारे team के साथ जुणने का, career में आगे बढ़ने का, और उनुचाये तक पहुँचने का, जैसे कि मैंने कहा, जिसके आप real में हगदार है, तो अभी आपको phone उठाना है, call लगाना है, 911-00-1234 पर, team से बात करना है, और अपना career आगे बढ़ाना है, so engineers, I hope, आपको सारी details समझ में आगे होंगी, कि यदि आप और कोई भी जानकारी चाहते हैं, सिविल की बात गुरु जी के साथ, नमस्कार, जै हिंद, जै भारत,